Good morning all of student. Student, आज जो हम पढ़ेंगे वो Class 12th स्टैंडर्ड के चैप्टर नंबर 10 के बारे में पढ़ेंगे। और इसके पहले स्टूडेंट क्या हुआ था कि आपको topic इसका स्टार्ट कर दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं Biology, ठीक है। ये Class 12th का आपका जो है topic चलेगा आज, जो ये topic है, ठीक है, इन tobacco industry, ठीक है, इन tobacco industry मीन्स जो तंबाकू उद्योग में, ठीक है, जो तंबाकू जो होता है, ठीक है, जो तंबाकू उद्योग में जो भी तंबाकू को प्रिपेयर किया जाता है, ठीक है, जो तंबाकू को बनाया जाता है, आज जो हम बात करेंगे उसको किस लेवल पे हिल्ड किया जाता है, उसको किस लेवल से प्रिपेयर्ड किया जाता है, बनाया जाता है, उसकी रेयरिंग की जाती है, और इसमें जो एक स्वाद आता है, ठीक है, इसमें जो सुगंध आती है, तंबाकू की एक अलग सुगंध होती है, ठीक है, तो इसमें किस तरीके से इसमें सुगंध आती है, इसमें जो कलर होते हैं किस तरीके से इसमें चेंजिंग होती है, ये सब बात हम इस जो है इन tobacco industry में पढ़ने वाले। एक बात आपको यहाँ पता होना चाहिए कि जो तंबाकू है सर्वप्रथम जो लाने वाला यहाँ पे इंडिया में वास्को डिगामा था। वास्को डिगामा ने ही यहाँ पे आके अपना व्यापार वगैरह किया था और वहाँ से ही क्या हुआ था, इन्होंने तंबाकू की यहाँ से इंडस्ट्री लेवल पे यहाँ से प्रोडक्शन शुरू किया था, जिससे आप जान रहे हैं कि बहुत ही ख़तरनाक हुआ, जो कि यहाँ से आप देखते होंगे कि हुआ नहीं यार, देखते हैं कि बहुत सारे ऐसे लोग की जो है डेथ हो रही है इस tobacco की वजह से। अब देखिए जो इन tobacco industry होती है, जो इसको प्रिपेयर्ड किया जाता है, आज जो हम इसमें बात करने वाले हैं इन tobacco industry की बारे में बात करेंगे और इन tea industry में, मीन्स जो टी पत्ती, जो चाय पत्ती होती है उसको, उसके उद्योग में हम किस तरीके से उसके हिल्ड में डिफरेंट करते हैं, उसको आगे बढ़ाते हैं, ठीक है, उसमें क्या चेंजिंग होती है, ये सारी हम बात करेंगे। तो अब हम स्टार्ट करते हैं आपका जो topic है इन tobacco industry, ठीक है, तंबाकू उद्योग में, तंबाकू उद्योग में किस तरीके से इसकी रियरिंग की जाती है, किस तरीके से इसकी प्रोडक्शन की जाती है। तो स्टूडेंट सब इसको हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं, आपको ध्यान से इसको देखना है। अब देखिए इन tobacco industry, ठीक है, अब देखिए यहाँ पे एक मैटर्स होता है, एक केमिकल होता है जिसका नाम क्या होता है, बैसिलियस, बैसी, बैसी, बैसिलियस मेगा थीरियम। एक तो ये होता है बेसिलियस मेगाथेरियम, एक यहाँ पे केमिकल और होता है जिसे मैक्रो, मैक्रोकोकस, ठीक है, कैंडियंस, कैंडियंस। तो यहाँ पे हमने दो केमिकल का नाम लिखे हैं, कौन कौन से हैं? एक तो है बैसिलस मेगाथीरियम है, क्या है? बैसिलस मेगाथीरियम है, और दूसरा क्या है? मैक्रोकोकस कैंडियंस। ये ऐसे मैटर्स होते हैं, ये ऐसे केमिकल्स होते हैं जो कि जो टोबैको की जो लीफ होती है, क्या होती है? जो टोबैको की, टोबैको ऑफ लीफ, ठीक है, जो टोबैको की पत्ती होती है, क्या होती है? जो टोबैको की पत्ती होती है उसमें जो स्वाद आता है, क्या आता है? जो उसमें स्वाद आता है, ठीक है, इसमें जो स्वाद आता है, ठीक है, और उसमें जो इसमें सुगंध जो आती है, ठीक है, क्या आती है? जो सुगंध वगैरह आती है वो इसी के द्वारा आती है, क्योंकि उसको हम केमिस्ट किए हुए हैं केमिकल से। उस केमिकल का क्या नाम है? मैक्रोकोकस कैंडियंस ओ आर बैसिलस मेगाथीरियम। तो हमको ये पता हो गया कि ये दो ऐसे केमिकल्स हैं जो कि टोबैको की पत्ती में ये स्वाद और सुगंध को लाने के लिए हेल्पफुल होते हैं, ठीक है। With the help of, with the, with the help of fermentation, fermentation मतलब होता है किण्वन विधि द्वारा। इसको किस विधि से प्रिपेयर किया गया है? फॉर्मेंटेशन के द्वारा, ठीक है, किण्वन विधि द्वारा हमने टोबैको की पत्ती में, उसके इंडस्ट्रियल लेवल में, उसके हील्ड में, उसकी रियरिंग में जो क्या किए हैं, सुगंध को लाए हैं, उसमें जो आपकी उसमें स्वाद आए हैं वो बैसिलस मेगाथीरियम एंड माइक्रोकैंडियंस के द्वारा लाए हैं। उसके लीप में जो स्वाद और सुगंध में जो परिवर्तन होता है, जो आता है, with the help of fermentation, किसकी मदद से आता है? किण्वन विधि द्वारा इसको तैयार करते हैं, ठीक है। तो ये दूसरा था, इसके पहले हम फॉर्मेंटेशन इंडस्ट्री के बारे में पढ़े थे, ठीक है। अब हम नेक्स्ट जो यहाँ पे पढ़ने चल रहे हैं वो अगला है आपका, तो हमने तंबाकू के उद्योग में पढ़ लिया, अब इन tea industry किसके बारे में पढ़ेंगे? इन tea industry मीन्स जो तंबाकू की पत्ती होती है, ठीक है, जो तम सॉरी जो यहाँ पे इन tea industry जो चाय पत्ती होती है आपकी, ठीक है, उसमें जो स्वाद आता है, क्या आता है? जो उसमें स्वाद आता है, जो उसमें सुगंध आती है, उस केमिकल का यहाँ पे नाम आपको पता होना चाहिए। जैसे इसके पहले हमने पढ़ा इन tobacco industry में कौन से केमिकल है, इसका आपको क्वेश्चन पूछा जाता है, कौन से केमिकल से उसका जो है स्वाद आया, सुगंध आया, तो ये पता होना चाहिए। इसमें क्या है, इन tea industry में जो क्या होते हैं, जो इसमें स्वाद आते हैं आपकी चाय की पत्ती में, ठीक है, उसमें क्या होता है, अभी हमने पढ़ा, तो इसमें माइक्रो कोकस, ठीक है, कॉर्डिनियस, क्या बोलते हैं, कैन कैंडिनियंस। अब देखिए ये इसके पहले अभी हमने पढ़ा इसको ना, किसमें, इन tobacco industry में, वहाँ से ओनली फॉर जो स्वाद आता है, यहाँ पे हम केवल माइक्रोकोकस कैंडियंस जो होता है केमिकल को ही लेते हैं, क्योंकि जो चाय की पत्ती होती है इसको फॉर्मेंटेशन करते हैं, फॉर्मेंटेशन करते हैं मीन्स किण्वन विधि द्वारा इसमें इसको क्यूरिंग करेंगे। क्या करेंगे, क्यूरिंग करते हैं। इसमें जो क्यूरिंग करते हैं, इसमें जो पत्तियों में विशेष स्वाद आता है वो किसके द्वारा आता है, इसी माइक्रोकोकस कैंडियंस के द्वारा ही आता है। इस तरीके से अब हमको क्या होता है, क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि जो चाय की पत्ती होती है, जो उसमें स्वाद आता है, जो उसमें जो भी सुगंध आती है, उस किस केमिकल्स के द्वारा आता है, तो आपको पता होना चाहिए मैक्रोकोकस कैंडियंस फॉर्मेंटेशन विधि द्वारा, मीन्स किण्वन विधि द्वारा उसको हम क्यूरिंग करते हैं, और इस क्यूरिंग की मदद से हमारी जो चाय की पत्ती होती है उसमें विशेष स्वाद आ जाता है। ठीक है, तो स्टूडेंट आपको यहाँ तक अच्छे से पढ़ना है, अभी आपको इसका नोट्स प्रोवाइड कर दिया जाएगा। आपको इसमें कोई प्रॉब्लम है, कोई क्यूरी है तो आप कमेंट कर सकते हैं, मेल कर सकते हैं। स्टूडेंट आज के लिए इतना ही, thank you class.